हंड्रेड जो ईटीएफ है उसके बारे में जानकारी देने वाला हूँ कि आपको इस ईटीएफ के साथ क्यों इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और आगे जाके आपको क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, शॉर्ट टर्म में कहाँ पे टारगेट देखने को मिल सकते हैं, लॉन्ग टर्म के क्या टारगेट रहेगा, इतना जो करेक्शन हो गया उसके पीछे क्या वजह है, आने वाले दिनों में कहाँ तक लेवल देखने को मिल सकते हैं, एवरेजिंग स्ट्रेटजी यूज कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो और इसका पैसा कहाँ पे लगता है, पूरा कंप्लीट एनालिसिस आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो Telegram channel जरूर ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रही बात इसका एनएससी कोड आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एनएससी कोड नहीं पता होगा तो आपको ये एनएससी के अंदर मिलेगा नहीं। MON100 करके आपको यहाँ पे सर्च करना है, MON100 जैसे सर्च करोगे तो ये ईटीएफ मिल जाएगा। ये ईटीएफ है motilal oswal nasdaq 100 ETF, इस नाम से फेमस है। इसका जो पैसा लगता है वो नैस्डैक इंडेक्स आपने सुना होगा, नहीं सुना होगा तो बता देता हूँ। नैस्डैक 100 एक इंडेक्स है यूएस मार्केट के अंदर, जैसे इंडिया का निफ्टी 50 इंडेक्स है, सेम टू सेम इंडेक्स वहाँ पे यूएस मार्केट के ऊपर नैस्डैक 100 ये एक इंडेक्स है, उस इंडेक्स के ऊपर इसका पैसा लगता है। मतलब मान के चलो नैस्डैक आज के ट्रेडिंग सेशन में 3% गिर गया, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, तो 3% गिर गया तो ये ईटीएफ भी 3% डाउन आएगा, और नैस्डैक 3% ऊपर गया तो 3% ये भी ऊपर जाएगा। ये पर्टिकुलर कोई स्टॉक के ऊपर यहाँ पे पैसा नहीं लगता। टॉप 10 जो कंपनियां हैं ध्यान में रखिए, टॉप 10 कौन सी कंपनियां, आईटी सेक्टर की कंपनियां, मोस्टली आईटी सेक्टर की कंपनियां, उसके बाद कुछ अलग कंपनियां भी है, 5 से लेकर 6 कंपनियां आईटी की है और 4 से लेकर 5 कंपनियां यहाँ पे अलग सेक्टर की है। तो यहाँ पे आपका पैसा लगने वाला है। टॉप 10 जो कंपनियां यूएस मार्केट की, तो यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ, सबसे पहले हो गया माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट का आपने जरूर नाम सुना होगा, उसके बाद टेस्ला का नाम सुना होगा, फेसबुक का नाम सुना होगा आपने, ठीक है। तो ऐसे बड़ी बड़ी कंपनियां में आपका पैसा लगने वाला है। अमेजॉन भी को नाम सुना होगा। तो ऐसे टॉप 10 कंपनियां यूएस मार्केट की, उसके ऊपर इनका पैसा लगता है। तो आपका पूरा का पूरा जो पैसा लगने वाला है वो डायरेक्टली बोलो या इनडायरेक्टली बोलो, आपका यूएस मार्केट के ऊपर पैसा लगेगा। तो यहाँ पे ये क्यों मैंने प्रेफर किया MON100, क्योंकि आपको सारा का सारा पैसा इंडियन मार्केट के ऊपर नहीं लगाना चाहिए, कुछ आपको डाइवर्सिफाइड यहाँ पे फंड भी करना चाहिए और कुछ पैसा आपको ईटीएफ के ऊपर भी इन्वेस्ट करना चाहिए। तो ध्यान रखिए नैस्डैक 100 जो इंडेक्स है वो कभी भी बंद होने वाला नहीं है। तो पर्टिकुलर किसी स्टॉक के ऊपर आप पैसा लगाते हो यूएस मार्केट के ऊपर तो आप ट्रैक नहीं कर सकते, वहाँ की इकोनॉमी आप ट्रैक नहीं कर सकते, लेकिन इंडेक्स को आप जरूर ट्रैक कर सकते हो। तो ध्यान में रखिए, आपको ट्रैक करने के लिए नैस्डैक 100 करके आपको सर्च करना है, तो ये आपको यहाँ पे इंडेक्स मिल जाएगा। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो 3% की जंप देखने को मिला, तो ये मंडे को ओपनिंग होगा तो यहाँ पे भी आपको 3% की जंप देखने को मिला, मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको ये 3% की जंप आपको देखने को मिलेगी। अभी 92.50 के आसपास ट्रेडिंग हो रहा है, काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है, स्पेशली फॉर आईटी सेक्टर. और यहाँ पे यूएस मार्केट के अंदर यहाँ पे बहुत ज़्यादा मंदी चल रही है, उसकी वजह से यूएस मार्केट के अंदर जो इक्विटी मार्केट है वहाँ पे बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है, उसकी वजह से आपको इस ईटीएफ के ऊपर भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है।
Indian market compare to US market बहुत ज़्यादा गिर चुका है, तो वो आपके लिए अभी अपॉर्चुनिटी है। यूएस मार्केट का जो मार्केट कैपिटल है बहुत ज़्यादा है और ऐसी बार बार अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा। कोरोना के बाद ऐसी ये फर्स्ट टाइम ऐसे हुआ है जो महंगाई के दर वहाँ पे और इंटरेस्ट रेट वहाँ पे बैंकिंग सेक्टर के अंदर देखोगे तो यूएस के अंदर ये इंटरेस्ट रेट बढ़ चुका है, तो आपको उसकी वजह से यूएस मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। डॉलर आपको स्ट्रांग होते हुए देखने को मिल रहा है, लेकिन यूएस मार्केट आपको डाउन आते हुए देखने को मिल रहा है, स्पेशली फॉर इक्विटी मार्केट। तो ये बार बार अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा। 125 के आसपास ये ट्रेडिंग कर रहा था, अभी 92 के आसपास ट्रेडिंग कर रहा है। अभी चार्ट के बेस के ऊपर समझाऊंगा कि कितना परसेंट का करेक्शन हो चुका है और आने वाले दिनों में आपको टारगेट कहाँ तक देखने को मिल सकते हैं। और रही बात यहाँ पे देख लीजिए, लास्ट एक महीने से तीन परसेंट का करेक्शन, लास्ट सिक्स मंथ में ट्वेंटी परसेंट के आसपास करेक्शन कंप्लीट हो चुका है। छः महीने से नॉन स्टॉप यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। मतलब समझ लीजिए कि किसी ने छः महीने पैसा लगाया होगा पहले तो उसका अभी पैसा नहीं बना, लेकिन यहाँ से अभी पैसा लगाते हो तो आपको पैसा बनने के ज़्यादा चांसेस है। लास्ट एक साल के अंदर देखोगे तो अभी भी आपको तेरह परसेंट की गिरावट और लास्ट पाँच साल में इसने वन फोर्टी टू परसेंट के रिटर्न अभी भी बना के दिए। तीस परसेंट गिरने के बाद भी मतलब यहाँ पे वन सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न इसने लास्ट पाँच साल में बना के दिए, वो भी ईटीएफ के ऊपर, वो भी यूएस मार्केट के ईटीएफ के ऊपर। तो बिल्कुल रडार पे रखिए, फोकस करके रखिए, आपके पास क्या सही तो अभी आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। ये अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं मिलेगा और किस लेवल पे बाय करना है वो भी चार्ट के बेस के ऊपर यहाँ पे समझाने दूंगा। की जो गिरावट है वो आप कैसे पहचानोगे तो परसेंटेज में कैलकुलेट करेंगे। यहाँ से देख लीजिए, यहाँ हाईएस्ट रेजिस्टेंस लगा था यहाँ पे नैस्डैक हंड्रेड के ऊपर, और यहाँ पे देख लीजिए थर्टी थ्री परसेंट का करेक्शन कंप्लीट हो चुका है नैस्डैक हंड्रेड ये इंडेक्स के ऊपर। तो वो जो नैस्डैक हंड्रेड इंडेक्स है उसके ऊपर ही इसका पैसा लगता है, मैंने आपको बताया था। तो नैस्डैक हंड्रेड इंडेक्स के ऊपर देखोगे तो पैंतीस परसेंट का करेक्शन हो चुका है। और इसके पहले वाला जो करेक्शन आया था कोरोना के बीच में वो कितना परसेंट का आया था वहाँ पे भी फोकस करूंगा, क्योंकि ये इंडेक्स कितना परसेंट एग्रीगेट गिरता है तो यहाँ पे तीस परसेंट का आसपास करेक्शन आया था। इसके पहले वाली जो करेक्शन आई थी वो कितना परसेंट गई थी यहाँ पे देख लीजिए, लगभग लगभग पच्चीस परसेंट के आसपास करेक्शन आई थी। तो ये जब भी गिरता है तो ऑलमोस्ट यहाँ पे पच्चीस से लेकर तीस परसेंट का करेक्शन देता है और उसके बाद जब भी रैली चलती है तो बहुत लाजवाब रैली देखने को मिलती है। यहाँ पे बीस परसेंट का करेक्शन, और जब भी करेक्शन देखने को मिला तो करेक्शन के बाद जब भी रैली चली थी यहाँ से देख लीजिए बॉटम से देखोगे तो लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट की रैली आपको इंडेक्स के ऊपर देखने को मिला। यहाँ से देख लीजिए बॉटम से देखूंगा तो मैं यहाँ पे भी आपको सिक्सटी टू परसेंट की रैली देखने को मिला था। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे भी बताना चाहूँगा, यहाँ पे बॉटम से देखोगे तो लगभग लगभग एक सौ चालीस परसेंट के आसपास यहाँ पे भी आपको रैली देखने को मिला था। तो जब भी अच्छी करेक्शन देखने को मिलती है, तीस चालीस परसेंट की जब भी करेक्शन देखने को मिलती है तो आपको हमेशा ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ से हंड्रेड परसेंट से लेके सत्तर अस्सी परसेंट तो पकड़ ही लीजिए, आपको रिटर्न मिलने वाले हैं। अभी यहाँ पे भी देख लीजिए, यहाँ से जो करेक्शन देखने को मिल रही है वो कितना परसेंट की करेक्शन है, तो यहाँ पे भी देख लीजिए लगभग लगभग तैंतीस चौंतीस परसेंट की करेक्शन यहाँ पे भी हो चुकी है, हेल्दी करेक्शन हो चुकी है। बिल्कुल आप सेम पीरियड से बाय करके चल सकते हो। यहाँ से सत्तर से अस्सी परसेंट का मैं टारगेट एग्रीगेट करता हूँ, मतलब आप नाइन्टी फोर से लेकर नाइन्टी फाइव के रेंज में आप बाई करते हो इसको, और यहाँ से मैं एग्रीगेट यहाँ से कम, यहाँ से 100% के टारगेट पकड़ता हूँ तो 180 के टारगेट के साथ आप यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। लॉन्ग टर्म का आने वाले 2-3 साल का टर्नओवर होगा आपका और होल्डिंग का प्लान होगा तो 180 के टारगेट के साथ होल्ड कर सकते हो। शॉर्ट टर्म में टारगेट क्या मिलेंगे? शॉर्ट टर्म में यहाँ पे 30 से लेकर 40% का एग्रीगेट रिटर्न पकड़ लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि क्या होता है जब मार्केट के अंदर करेक्शन आता है तो वो एक 30-40% की रैली देता है, तो 130 तक ये आराम से आपको शॉर्ट टर्म में आपको इस ईटीएफ के ऊपर आपको टारगेट देखने को मिल सकती है। आपका 5 लाख का प्लान है आपके पास तो फर्स्ट बाइंग आपको 1 लाख की करना है, फिर वहाँ से आपको ये तो 3% डाउन आ गया तो वहाँ पे सेकंड बाइंग, फिर 3% डाउन आ गया तो फिर सेकंड बाइंग। तो यहाँ पे आपका 5 लाख का प्लान है इस ईटीएफ के ऊपर इन्वेस्ट करने का, तो फर्स्ट बाइंग आपको सीएमपी रेट जो भी है उससे बाई करना है। ये फर्स्ट बाइंग हो गई, सेकंड बाइंग आपको यहाँ पे 3% डाउन आएगा तब करना है, थर्ड बाइंग यहाँ से 3% डाउन आएगा तब करना है, फोर्थ बाइंग यहाँ पे 3% डाउन आएगा तब करना है, फिफ्थ बाइंग 3% डाउन आएगा तब करना है। तो इस तरीके से आप एवरेजिंग स्ट्रेटजी यूज कर लीजिए इस ईटीएफ के ऊपर। और बाइंग रेट से आपको जैसे ही 10% का प्रॉफिट मिलता है शॉर्ट टर्म में तो आप प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर सकते हो और फिर सेम स्ट्रेटजी को आप फॉलो करके regular income भी जनरेट कर सकते हो। सिंपल स्ट्रेटजी है, ये बिल्कुल काम करती है, स्पेशली फॉर जब तक इंडेक्स के ऊपर 30% का करेक्शन हो चुका है तो ये आपके लिए बार बार अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता। आप यहाँ पे एक हेवी क्वांटिटी भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। हेवी क्वांटिटी मतलब मान के चलो मैंने 1 लाख का प्लान किया है तो हो सके आप अभी इनिशियली 2 लाख का लगा दीजिए, क्योंकि ऑलरेडी आप फ्रेश बाई कर रहे हो तो अच्छा खासा करेक्शन हो चुका है। तो यहाँ पे MON100 के ऊपर मैंने एनालिसिस बताया कि आने वाले दिनों में कौन सी स्ट्रेटजी यूज कर सकते हो, करेक्शन के पीछे की वजह क्या है, आने वाले दिनों में कितने टारगेट मिल सकते हैं और कौन से मार्केट के ऊपर इसका पैसा लगता है, कौन सा इंडेक्स है जो यहाँ पे आपको पैसा देता है। कंप्लीट जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताने की कोशिश किया। फिर भी कोई भी यहाँ पे ये टॉपिक भी छूट गया हो तो कमेंट्स करके जरूर पूछ लीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में और यहाँ पे डिटेल इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगा। मिलती है नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।